नमस्कार, आप देख रहे हैं Tez Khabar 24 और वक्त है खबरों का। रीवा के मौसम में बीते कुछ दिनों से लगातार बदलाव देखा जा रहा है। रविवार को सुबह मौसम खुला रहा और धूप भी रही। दोपहर बाद अचानक मौसम बदला और बूंदाबांदी हुई। शाम करीब 5 बजे आसमान में घने बादल छा गए और तेज बारिश शुरू हो गई। इस बारिश के साथ ही ओले भी तेज गति से गिरे हैं। शहर के साथ ग्रामीण अंचल में भी ओलावृष्टि हुई है। अचानक से ओलावृष्टि होने की वजह से सड़कों पर घूम रहे लोगों में अफरा तफरी मच गई। लोग सड़कों पर ही अपना वाहन छोड़कर सीधे आसपास के घरों और दुकानों में जा पहुंचे। गनीमत रही कि यह ओले अधिक समय तक नहीं गिरे, अन्यथा बड़ा नुकसान होता। करीब 3 से 4 मिनट के अंतराल में हुई ओलावृष्टि के चलते कई जगह पेड़ों की पत्तियां भी झड़ने लगी। इससे समझा जा रहा है कि ओला नुकसान पहुंचाने वाला रहा है। शहर के कुछ हिस्सों में ओले की वजह से पक्षियों के भी चोटिल होने की जानकारी सामने आई है। वहीं शहर के नेहरू नगर, झिरिया, समान, रतहरा, अमहिया सहित कई मोहल्लों में लोगों के घरों के भीतर भी पानी पहुंचने की जानकारी सामने आई है। घोघर, गुलवसिया चौक, पुरानी सब्जी मंडी, फोर्ट रोड, तरहटी सहित पुराने शहर के दूसरे कई हिस्सों में तेज बारिश होने के वजह से कई जगह नालियां उफान पर आ गईं और पानी सड़क पर बहने लगा। कई मोहल्लों में लोगों के घरों के भीतर पानी पहुंचा। हम आपको बता दें कि शहर के विभिन्न मोहल्लों में इन दिनों सीवरेज प्रोजेक्ट पर काम किया जा रहा है। सीवर लाइन बिछाने के लिए सड़कें खोदकर उनकी मरम्मत नहीं कराई गई। इस कारण सड़कों के ऊपर मिट्टी का ढेर छोड़ा गया है। बारिश होने के बाद इन मोहल्लों में रहने वाले लोग परेशान हुए हैं।